स्वागत है साथियों, GS Online पर drishti quick book की समरी में हम लोग सामान्य विज्ञान का चैप्टर पढ़ रहे थे, विद्युत धारा एवं विद्युत चुंबकत्व। तो आज हम लोग इसमें देखेंगे विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव और चुंबकत्व का प्रभाव जो है वो क्या होता है। तो केमिकल इफेक्ट की बात सबसे पहले करेंगे। देखिए, जो कोई चालक होता है तो विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं। इसके फलस्वरूप जो इलेक्ट्रोड होते हैं उन पर गैस के बुलबुले बन सकते हैं और धातु के निक्षेप देखे जा सकते हैं, ठीक है, और रंग भी परिवर्तित हो जाते हैं विलयनों के। तो ये हम लोग इनको देख सकते हैं रासायनिक प्रभाव के तौर पर। एक होता है इलेक्ट्रोलिसिस। ये क्या होता है? तो किसी अम्लीय या क्षारीय घोल से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर घोल के अणुओं का आयनों के रूप में विखंडन हो जाता है। इसे ही कहते हैं विद्युत अपघटन यानी कि इलेक्ट्रोलाइसिस। फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम क्या कहते हैं? पहला नियम कहता है, चूँकि इनके दो नियम थे, तो पहला नियम कहता है कि वैद्युत अपघटन की क्रिया में किसी इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ का कुल द्रव्यमान वैद्युत अपघट्य में प्रवाहित हुए संपूर्ण विद्युत आवेश के अनुक्रमानुपाती होता है। दूसरा नियम इनका क्या कहता है कि विभिन्न वैद्युत अपघट्यों में समान धारा प्रवाहित की जाए तो मुक्त तत्वों के द्रव्यमान और उनके रासायनिक तुल्यांकों के अनुक्रमानुपाती होते हैं। फैराडे का नियतांक क्या कहता है कि फैराडे नियतांक विद्युत आवेश की वह मात्रा है जो किसी पदार्थ के एक तुल्यांक भार को विद्युत अपघटन द्वारा मुक्त करती है। और जो फैराडे नियतांक है ये होता है लगभग छियानवे हज़ार चार सौ सत्तासी कूलाम पर मोल। अब आगे बात करते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा टॉपिक है वो है इलेक्ट्रिक सेल के बारे में। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने, करने का काम करता है इलेक्ट्रिक सेल, जिनको अपनी घड़ी में लगाते हैं, अपने मोबाइल में आपके लगा होता है, आपके टॉर्च में लगा होता है। तो दो प्रकार के सेल होते हैं, एक होते हैं प्राथमिक सेल, दूसरा होता है सेकेंडरी सेल, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो इनमें क्या होता है कि जो प्राथमिक सेल वो होते हैं कि जिनको आप जैसे टॉर्च में बैटरी लगा और उसको निकाल के आपने फेंक दिया, तो क्यों? क्योंकि वो अनुपयोगी हो जाते हैं। तो ये अनुत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रिया होती है कि एक बार सेल डिस्चार्ज होने के बाद क्या होगा, अनुपयोगी हो जाएगा। जो सेकेंडरी सेल होंगे ना वो रिचार्जेबल होंगे, जैसे आपके मोबाइल की बैटरी में लगा हुआ है। तो इनको क्या होगा कि जो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदला जाएगा तो फिर से ये चार्ज हो जाएंगे और फिर से उस रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में आएगी तो वो फिर से काम कर पाएंगे। तो मोबाइल में सामान्यतः लिथियम आयन बैटरी का प्रयोग किया जाता है। आपकी बैटरी जो होती है इसको निकाल के देखिएगा, आप तो खरीदते समय देखते होगे ना कितने एम एच की बैटरी है, कहते हो कि भाई इतने एम एच की, इतने छः हज़ार एम एच की बैटरी है। तो ये क्या होता है, ये एम एच क्या है? या आप इन्वर्टर की बैटरी खरीदने जाते हो तो बताता है भाई डेढ़ सौ एच की है, एक सौ अस्सी एच की है, अस्सी एच की है। तो ये क्या है? जैसे आप खरीदने जाते हो व्यवहारिक रूप पे, तो यहाँ पर आपको समझना चाहिए कि जो विद्युत ऊर्जा धारिता है ये उसकी माप है।
तो इसके लिए एम्पियर आवर का प्रयोग किया जाता है। क्या यूज़ किया जाता है? Ampere hour, A H, ampere A hour H, A H. तो ए एच का प्रयोग किया जाता है। जैसे आप इन्वर्टर बैटरी खरीदते हो तो उस पर लिखा होता है डेढ़ सौ ए एच, ल्यूमिनस की बैटरी आपने खरीदी या किसी की बैटरी खरीदी एक्साइड की, तो उस पर आपको लिखा होगा एक सौ पचास ए एच। तो ए एच क्या है? वो एम्पियर आवर है। जब आप मोबाइल फ़ोन वगैरह जब बहुत छोटे उपकरण लोगे, जैसे घड़ी है, मोबाइल फ़ोन है, तो इसमें क्या होगा कि मिली एम्पियर में उसको मापा जाएगा ना, चूँकि अब एम्पियर आवर ने उससे छोटा हो जाएगा तो मिली एम्पियर हो जाएगा। तो मिली एम्पियर में ए एच में एम लगा दीजिए तो एम ए एच हो जाएगा। तो वही आप कहते हो इतने एम एच की बैटरी है, है ना आपके मोबाइल में। तो milli ampere hour M H, M A H को में व्यक्त करते हैं। सामान्यतः ज़्यादा एम एच की बैटरी जो होती है पूर्ण चार्ज बैटरी से ज़्यादा समय तक ऊर्जा उपलब्ध कराती है, इसलिए कहते हैं कि ज़्यादा जो है मिली एम्पियर की बैटरी हो तो ज़्यादा अच्छा होगा। और जो आपकी मोटर कार बैटरी होती है जो इन्वर्टर में यूज़ होती है वो क्या होती है? तो एम्पियर आवर ए एच में होती है। जो मोटर कार वाली होती है सामान्यतः बारह वोल्ट की होती है, तो इसको एम्पियर घंटा में मापते हैं ए एच में। तो इसमें क्या होता है, जो थर्टी फाइव परसेंट सल्फ्यूरिक अम्ल होता है, छब्बीस परसेंट इसमें जल होता है। जो बैटरी, चूँकि कैथोड होता है एक एनोड होता है, तो कैथोड जो होता है वो लेड ऑक्साइड होता है और एनोड जो होता है वो लेड का बना होता है। फिर क्या होता है कि एक होता है अपघटनी सेल और एक होता है गैल्वेनिक सेल। ये अपघटनी सेल क्या है और गैल्वेनिक सेल क्या है? तो जिन सेलों में विद्युत धारा प्रवाहित कर विद्युत अपघटन की प्रक्रिया संपन्न कराई जाती है उनको विद्युत अपघटन सेल कहेंगे, और जिन सेलों में रासायनिक ऊर्जा द्वारा विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है उनको गैल्वेनिक सेल कहेंगे। ठीक है, तो इसका जो निर्माण था सर्वप्रथम एलिसांद्रो वोल्टा ने किया था। अब से एक फैक्चुअल क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा सकता है। आइए देखते हैं विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव क्या होता है। चुंबकीय प्रभाव तो किसी चालक से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर वह चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। तो ये प्रयोगों के जरिए पता चला कि विद्युत क्षेत्र जो है वो उत्पन्न करती है, तो उसका चुंबकीय प्रभाव देखा जा सकता है। चुंबक से प्रमुख बातें अगर आप देखें तो जो चुंबक से गुजरने वाली काल्पनिक रेखाएँ होती हैं वो चुंबक के बाहर और चुंबक के अंदर चलती हैं। तो इसको अगर आप एक खोखला मान लें जो एक बीच में दिया हुआ है, ये नॉर्थ साउथ लिखा हुआ है, तो इसमें चुंबक की रेखाएँ देखिए किधर से चल रहे हैं, तो इसको आप समझ पाएंगे कि इसमें एक ध्रुव होता है उत्तरी, एक होता है दक्षिणी, दो ध्रुव होते हैं। तो एन और जो एस आपका लिखा हुआ है, तो इसमें चुंबक के बाहर जो होगा यानी कि ये वाली लाइनें, ये देखिए नॉर्थ से साउथ चल रही हैं, नॉर्थ से साउथ यानी कि इधर से जाएंगी फिर इसके नीचे से निकलेंगी और ऐसे। तो यही डायरेक्शन की बात हो रही है कि जो बाहर वाली है वो नॉर्थ से साउथ है और जो अंदर वाली है वो साउथ से नॉर्थ है, है ना, निकल रही है। तो ये दिशा थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। तो यही यहाँ पर आपको बताया गया है कि चुंबकीय क्षेत्र से गुजरने वाली काल्पनिक रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक संचरित होती हैं और चुंबक के भीतर दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर संचरित होती हैं और एक बंद वक्र होती हैं ये। ठीक है, तो ये एक इमेज है, इसमें तो आपके ध्रुव ध्रुव दिए गए हैं, नौ एन जो है उत्तरी ध्रुव है, एस जो है वो दक्षिणी ध्रुव है और जो ये रेखाएं बनाई गई चुंबकीय रेखाएं होती हैं।
तो अब ये इसमें परिमाण दिशा दोनों होती है चुंबकीय क्षेत्र में। एक ये मैग्नेटिक फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या है? तो चुंबकीय क्षेत्र में प्रति एकांक क्षेत्रफल से लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं को चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है, इसको फाई से दर्शाते हैं। तो ये हो गया आपका चुंबकीय फ्लक्स। किसी विद्युत धारावाही चालक से संबद्ध चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए, मतलब दिशा कैसी है, तो इसके लिए दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम यानी कि राइट हैंड थंब रूल, अगर इसका इंग्लिश याद करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। यानी कोई विद्युत धारावाही चालक है, अगर उसे संबद्ध कैसा विद्युत चुंबकीय क्षेत्र है उसकी दिशा अगर आपको पता करना है तो इसके लिए आपको क्या नियम चाहिए, तो वो चाहिए right hand thumb rule. Right hand thumb rule क्या है, तो इसमें क्या है कि देखिए आपका एक इमेज बना हुआ है, ये आपका दाहिने हाथ है। दाहिने हाथ को आप ऐसे नीचे की तरफ अंगूठा करके कोई चीज़ पकड़िए, जैसे मान लीजिए एक तीर पकड़िए, तो क्या होगा कि जो अंगूठा होगा वो विद्युत धारा की दिशा की ओर संकेत कर रहा होगा और जो आपकी उंगलियां होंगी उनकी जो दिशा होगी वो आपकी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताएगा। ठीक है, चूँकि आपकी उंगलियां ऐसे बंद होगी तो ये बताएगा कि अगर धारा इधर होगी तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा कैसे होगी। तो ये किसके जरिए पता चलेगा, जिसको मैक्सवेल का कॉर्कस्क्रू नियम भी कहते हैं, कॉर्कस्क्रू नियम भी कहते हैं, राइट हैंड थंब रूल। ठीक है, तो इसमें जो है एक फैक्ट शेयर किया गया है कि 1820 में हैंस क्रिश्चियन आर्स्टेड जो थे उन्होंने खोजा कि किसी धातु के तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर पास में रखी जो कंपास थी उसमें विक्षेप हो गया। तो बाद में उनको प्रमाणित किया कि जो विद्युत और चुंबकत्व हैं ये परस्पर घटनाएं हैं और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होगा इसीलिए इनके नाम पर आर्स्टेड रखा गया। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होगा, आर्स्टेड। अब चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर बल का भी अनुभव किया जाता है, तो बल जो है वो किस दिशा में लगता है, तो इसको फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल से समझा सकता है। तो ये फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल क्या है, ये कई जगह पर प्रयोग होता है। तो इसमें आप अंगूठी को, हाथ को ऐसा पकड़ें जैसे इसमें दिखाया गया, यानी कि अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा जो है वो लगभग 90 डिग्री का एंगल बना रहे हो। तो इसमें जो आपका अंगूठा है वो बल की दिशा दिखाएगा, जो आपकी तर्जनी है वो चुंबकीय क्षेत्र को और जो मध्यमा है वो विद्युत धारा की दिशा को दिखाएगा। तो ये फ्लेमिंग का वाम हस्त का नियम है, लेफ्ट हैंड रूल। आइए इसके बाद जो इसके प्रयोग होते हैं हमारे, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इनको देखते हैं। तो जो विद्युत धारावाही चालक और चुंबकीय क्षेत्र संबंधी प्रयोग है इनका कहाँ होता है विद्युत चुंबकीय क्षेत्र का, तो विद्युत मोटर, ध्वनि विस्तार यंत्र, माइक्रोफोन, विद्युत मापक यंत्र के निर्माण में इन सब का प्रयोग होता है। जो डोरबेल होती है उसको भी बना, इसको भी बनाने में इसका प्रयोग होता है। बड़े कारखानों में लोहे के भारी सामानों को उठाने के लिए भी विद्युत चुंबक बनाने का इसमें प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की बात करते हैं, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। ये वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, तो देखिए किसी परिवर्तित होते चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत चालक को रखने पर उसमें विद्युत वाहक बल या विभवांतर उत्पन्न हो जाता है, इसी को कहते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। इसका जो मात्रक होता है वो होता है टेस्ला। माइकल फैराडे थे तो उन्होंने 1831 में विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की थी और खोज किया कि कोई गतिशील चुंबक का उपयोग जो है वो किस प्रकार विद्युत धारा उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है। तो इसका उपयोग जो है डायनेमो, ट्रांसफार्मर, विद्युत जनित्र जो आपके इलेक्ट्रिक जनरेटर होते हैं इत्यादि बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये हुआ आपका कौन सा, ये वैद्युत चुंबकीय प्रेरण हुआ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। आइए म्यूचुअल इंडक्शन की बात करते हैं। म्यूचुअल इंडक्शन क्या है? तो इसमें क्या होता है कि एक विद्युत धारावाही कुंडली में धारा परिवर्तित करके दूसरी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न करने की घटना को अन्योन्य प्रेरण कहते हैं, म्यूचुअल इंडक्शन कहते हैं। तो इसमें जो आपका ट्रांसफार्मर होता है वो इसी सिद्धांत पर काम करते हैं जो आपके म्यूचुअल इंडक्शन है। तो ट्रांसफार्मर एक्चुअली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है setup up step up transformer और दूसरा है स्टेप डाउन। स्टेप अप और स्टेप डाउन। जो स्टेप अप होगा वो कौन सा होगा, तो ये होता है निम्न विभव जो लो पोटेंशियल का होगा कि विद्युत धारा को हाई पोटेंशियल की विद्युत धारा में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है स्टेप अप, यानी कि ऊपर किया जाएगा धारा को, पोटेंशियल को। और जो स्टेप डाउन किया जाता है तो वो हाई जो पोटेंशियल होगा उसकी विद्युत धारा को लो पोटेंशियल में प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो अगर आप देखें तो इसका प्रयोग कहाँ होता है, तो इसमें जो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है ये आपके घर के आसपास लगे होते हैं जो आप देखते हैं ट्रांसफार्मर, और जो आपके बिजली के उत्पादन केंद्र होते हैं वहाँ पर लगे होते हैं आपके स्टेप अप ट्रांसफार्मर। क्यों? क्योंकि दूर जिनको बिजली दूर भेजनी होती है वहाँ से जहाँ से प्रोडक्शन हो रहा है, तो उनको क्या चाहिए कि उसको हाई पोटेंशियल पर ट्रांसमिट किया जाएगा, इससे विद्युत क्षय कम होगा। तो और जब बाद में घर में आएगी तो इतना हाई पोटेंशियल अगर आएगा तो घर के तो सारे इंस्ट्रूमेंट आपके उड़ जाएंगे, तो उसको फिर क्या किया गया, स्टेप डाउन किया जाएगा। तो घरेलू उपयोग हेतु जो विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है तो वो कौन सा ट्रांसफार्मर होगा, स्टेप डाउन अपचायी। ठीक है, हिंदी का भी आप ध्यान रखेंगे, अगर हिंदी वाला तो ऑप्शन विकल्प विकल्प जो है बगल में इंग्लिश रहता है, उससे भी आप देख सकते हैं। स्टेप अप और स्टेप डाउन से थोड़ा अच्छे से याद हो जाता है। तो अब एक बात यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि जो ट्रांसफार्मर होते हैं ये केवल आपके एसी करंट के साथ ही या पोटेंशियल के साथ ही काम कर सकते हैं, अल्टरनेट, ये डीसी के साथ में काम नहीं कर सकते, डीसी ट्रांसफार्मर नहीं होता है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखने वाली बात है। और वैसे भी आपकी जो एसी लाइन आती है उसी में आपके ट्रांसफार्मर लगे होते हैं। इलेक्ट्रिक मोटर कैसे काम करता है, तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के कारण किसी चुंबकीय क्षेत्र में विद्युत धारावाही चालक पर बल लगता है। इसी सिद्धांत के प्रयोग से विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति को मोटर कहते हैं। तो मतलब क्या हो गया कि जो बिजली की एनर्जी है उसको मैकेनिकल एनर्जी में अगर चेंज कर दे तो वो क्या हो जाएगा, मोटर हो जाएगा। तो मोटर चलने लगेगा ना वो इलेक्ट्रिक एनर्जी से। इसका एक प्रमुख उदाहरण है डायनेमो। डायन अच्छा हाँ इसका नहीं, माफ़ कीजिएगा, डायनेमो जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो डायनेमो के जरिए क्या हो जाता है कि विद्युत जनरेटर हो जाता है। अगर आपका कोई काम कर रहा है और उससे बिजली पैदा हो रही है, मतलब जनरेटर काम करता है तो बिजली पैदा होती है। जल विद्युत उत्पादन में भी यही होता है, डायनेमो लगे होते हैं, पवन ऊर्जा द्वारा घूमता रहता है तो विद्युत बनता है। यानी कि मैकेनिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट किया जाता है, जो विद्युत ऊर्जा में, इलेक्ट्रिक एनर्जी में।
तो ये आपका जो है हो गया डायनमो। अब यहाँ पर किससे क्या युक्ति प्रयोग की जाती है ऊर्जा परिवर्तन की, ये छोटे छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसको थोड़ा देख लेते हैं। यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन कहलाता है डायनमो, और विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन कहलाता है विद्युत मोटर। ठीक है, दोनों अपोजिट में है। रासायनिक ऊर्जा से अगर विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट हो रही तो कौन करता है? बैटरी। और विद्युत ऊर्जा से अगर प्रकाश उत्पन्न कर रहा है तो आपके बल्ब वगैरह होते हैं, bulb C F L E D. और विद्युत ऊर्जा से अगर इसमें जो ऊष्मा है उसमें प्रभाव है तो आपके हीटर बल्ब वगैरह प्रयोग में आते हैं। तो मेनली आपके दो तीन हैं ये, इनको आप अच्छे से याद कर लें तो ये आपके क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हो जाएंगे। आइए देखते हैं घर में हमारे बिजली की आपूर्ति कैसे होती है, थोड़ा व्यवहारिक ज्ञान है यहाँ पे। तो 220 वोल्ट का जो पोटेंशियल है उसका एसी करंट आपको दिया जाता है। कितना? 220 वोल्ट का पोटेंशियल की आपको एसी करंट, प्रत्यावर्ती धारा मतलब एसी करंट आपको दी जाती है। इसकी फ्रीक्वेंसी होती है 50 हर्ट्ज। ठीक है, और इसके प्रयोग के लिए क्या होता है कि एक जो है मेंस दिया जाता है और एक न्यूट्रल दिया जाता है। तो मेंस जो होता है वो आपका विद्युत में और दूसरा जो है न्यूट्रल है उदासीन। तो इनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है, अल्टरनेट चूँकि डिफरेंस में ही करता है, जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो 220 वोल्ट का होता है मेंस और न्यूट्रल में। कितने का? 220 वोल्ट का। तो ये आप देखेंगे आपके वायर वगैरह में लिखा रहता है कितने ये पोटेंशियल पे काम करेगा, 220 वोल्ट। अब आपके घर में दो तरीके के स्विच सॉकेट प्रयोग होते हैं जो घर में लगाए जाते हैं, जिसमें छोटा वाला जिसमें मोबाइल चार्जिंग में लगाते हो पाँच एम्पियर का होता है, जिसमें आप हीटर वगैरह लगाते हो वो आपका पंद्रह एम्पियर का होता है। तो जनरली आप दुकान पे खरीदने जाओगे तो बोलोगे पाँच एम्पियर या पंद्रह एम्पियर वो बताएगा, हालांकि जनरली वो लगभग छः एम्पियर और सोलह एम्पियर के आसपास होता है, लेकिन एक जनरली जो बोला जाता है कि फिफ्टीन एम्पियर करंट रेटिंग और फाइव एम्पियर करंट रेटिंग। तो इसमें क्या होगा, हाई पावर वाले होंगे तो इलेक्ट्रिक अप्लाइंसेस, और जो फाइव एम्पियर का होगा तो वो छोटे एम्पियर। अब इसमें आपका एक सॉकेट दिया हुआ है, सॉकेट में कौन कौन सा कौन सा होता है, तो देखिए सॉकेट में एक मेंस का वायर होता है, लाल रंग से किया जाता है उसको कनेक्ट, और जो आपका न्यूट्रल होता है वो आपके ब्लैक वायर से किया जाता है। वो कारण तो और भी हो सकते हैं, लेकिन चूंकि जनरली जो स्टडी के लिए किया जा सकता है, जनरली जो किया जाता है स्टैंडर्ड। और जो ऊपर एक आपको दिखा होता है तो ये चूँकि करंट नहीं होता, ये अर्थिंग के लिए होता है, और इसको बाद में ज़मीन में जो एक अर्थिंग प्लेट लगी होती है उसे ले जाके कनेक्ट कर दिया जाता है, जिससे कि अगर कोई शॉर्ट सर्किट वगैरह हो तो बाद में ये जिसका पोटेंशियल है वो पृथ्वी से जाके मैनेज हो जाए और इसका नुकसान घर में कम हो। ठीक है, तो ये रहा आपका, इस तरीके से हमने पूरा चैप्टर जो इलेक्ट्रिसिटी वाला है उसको हमने यहाँ पर आपसे आपके साथ शेयर कर लिया। अब इसके बाद एक छोटा सा प्रैक्टिस सेट है, उसको हम लोग अपने प्रैक्टिस सेट वाले लेक्चर में कंप्लीट कर लेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।